ड्रामे। भारत में किसी कहानी को गाने, बजाने और रक्स की मदद से पेश करने की रिवायत काफ़ी कदीम है। भरत मुनि की लिखी हुई किताब नाट्यशास्त्र में इस फ़न के बारे में मुफस्सिल बहस की गई है। इन फ़नून को मुकालमों से मरबूत करके की जाने वाली पेशकश को ड्रामा कहते हैं। पुराने संस्कृत ड्रामों में ड्रामा नवीस भास का सोपन वासवदत्त, कालिदास का अभिज्ञान शाकुंतलम जैसे कई ड्रामे मशहूर हैं। कहानी अदब या अफसानवी अदब। भारत में कदीम ज़माने में तफरी के ज़रिए तालीम देने के लिए कहानी के अदब का इस्तेमाल किया जाता था। पेशाची ज़बान में गुणाढ्य की किताब बृहत कथा मशहूर है। पंडित विष्णु शर्मा की किताब पंचतंत्र कहानी के अदब का उम्दा नमूना है। कई ज़बानों में इस किताब का तर्जुमा किया गया है। बुद्ध जातक कथाएं भी मशहूर हैं। अवामी ज़िंदगी। क़दीम भारत के अदब से उस वक्त की अवामी ज़िंदगी की मालूमात हासिल होती है। कदीम भारत में अंदरून मुल्क और दूर दराज के ममालिक से होने वाली तिजारत की वजह से खुशहाली का दौर दौरा था। समाज मुख्तलिफ़ ज़ातों में बटा हुआ था। मुख्तलिफ़ कारीगरों और ताजिरों की तंजीमें या यूनियनें थीं, इन्हें श्रेणी कहा जाता था। बहरी और खुश्की के रास्ते तिजारत हुआ करती थी। भारत के अशिया जैसे मलमल का कपड़ा, हाथी दांत, कीमती हीरे, मसाले, उम्दा बनावट के मिट्टी के बर्तन वगैरह की गैर ममालिक में खूब मांग थी। चावल, गेहूँ, जौ, मसूर ख़ास फसलें थीं। लोगों की ग़िज़ा में इन अनाजों से तैयार की गई मुख्तलिफ़ अशिया के साथ गोश्त, मछली, दूध, घी और फल वगैरह शामिल थे। लोग ख़ास तौर से सूती कपड़े इस्तेमाल करते थे। वो रेशम और ऊन के लिबास भी इस्तेमाल करते थे। आम तौर से वो लिबास मौजूदा धोतियों, अंगोछों, पगड़ियों और साड़ियों ही की तरह हुआ करते थे। कुशानों के ज़माने में भारत के लोगों को कपड़े सीने के तरीक़े का इल्म हासिल हुआ। साइंस।
इल्म तिब। भारत के इल्म तिब को आयुर्वेद कहा जाता है। आयुर्वेद की काफ़ी पुरानी रिवायत है। आयुर्वेद में अमराज की अलामतें, अमराज की तशख़ीस, अमराज का इलाज जैसी बातों पर गौर व खौज़ किया गया है। इसी के साथ इस बात पर भी गौर किया गया है कि मर्ज़ लाहक ना हो। बिंबिसार के दरबार में जीवक नामी मशहूर वैद या मुआलिज था। चरक संहिता नामी किताब में तिब्बी तशख़ीस के इल्म और अद्वियात के इल्म के बारे में मुफस्सिल मालूमात दी गई है। ये किताब चरक की तहरीरा कुर्दा है। सर्जन या जुर्रा सुश्रुत की लिखी हुई किताब सुश्रुत संहिता में मुख्तलिफ़ अमराज की तशख़ीस और इनके इलाज की मालूमात है। इस किताब की ख़ास बात यह है कि इसमें मुख्तलिफ़ वजूह की बिना पर होने वाले ज़ख़म, हड्डियों की टूट फूट, इनकी किस्में और किया जाने वाले जुर्राही अमल की किस्मों पर बहस की गई है। सुश्रुत संहिता का अरबी ज़बान में तर्जुमा किया गया था, जिसका नाम किताबुल सुसुद था। वाग्भट ने इल्म तिब पर कई किताबें लिखी। इनमें अष्टांग संग्रह और अष्टांग हृदय संहिता अहम है। बुद्ध भिक्खु नागार्जुन की तहरीरा कुर्दा किताब रस रत्नाकर में कीमियाई अशिया और धातों के बारे में मालूमात है।